आपका भाग रेखा जुवाबर के सभी नौजवान भायों बहनों बुजुर्गों तथा बच्चों आज मैं फिर से एक नया विशय के साथ आप सभी के सामने आया हूँ आज का मुख्य विशय है आपका भाग रेखा मकर संक्रांती के शुब अवशर पर यह भीडियो मैं आपनों के पास भेज रहा हूँ भायों आपका भाग क्या कह रहा है यह जानने के लिए इस वीडियो को जरूर देखे भाग रेखा का जीवन में सर्वत्तम महत्व माना गया है जुगा बड़ी के शभी शाथियों भाग रेखा का एक गारा स्थानों से उद्गम होता है हतेली में किसी भी परवत से प्ररम होकर या रेखाओं से निकल कर सनी के परवत पर पहुँचता है उसे भाग रेखा कहते हैं कुछ ब्यक्तियों के हथेली में भाग रेखा नहीं होते हैं जिसके हाथ में भाग रेखा नहीं होते हैं वे कर्म के द्वारा शफलता को प्राप्त करता है यह नमबर एक मनिबंध के उपर से निकलने वाली भाग डेखा यह सर्वोत्तव भाग डेखा माना गया है इस परकार के भाग डेखा वाले व्यक्ति महत्वकांची होते हैं तथा योजना बध काम करने वाले होते हैं परन्तु शफल नहीं हो पाते जबकी दूसरी पर्व पर भाग डेखा चर्ता हो बनते बनते काम बिगर जाता है सनी पर्वत पर पहुंचने वाली दूई जीवा रेखा हो गया हो तो विशेश शुभ माना गया है एक शनी पर तथा दूसरा गूरु पर पहुंचता हो तो अत्यंत सुभ माना गया है ऐसे व्यक्ति शामान घराने में जन्म लेकर उत्तम पद को प्राप्त करता है वे शब का प्रिय स्वभ मानी दानी शब का सुनने वाला और शब का हीत करने वाला तथा उन्मुक्त विचार का होता है नमबर दो जीवन रेखा के पास से निकलने वाली शनी परवत पर पहुंच जाती है इस परकार के रेखा श्रेश्ट माना गया है परंतु मधमा उंगली के दूसरे परोपर चड़े या चड़ने का प्रयत्न करे तो यह बाधाओं का पैदा करता है ऐसे ब्यक्ति सासी होते हुए परसानियों से घेरे रहते हैं यह ब्यक्ति बहुत मुश्किल से शफलता प्राप्त करते हैं जिसके हाथ में यह शनी परवत पर पहुंचता है वे ब्यक्ति प्रयत्नों से अठाइस में बर्स में भागूदय होता है नमबर तीन शुक्र परवत शे निकलने वाली भाग रेखा यह रेखा जितना ही अस्पशनी दोस होता है उतना ही शुभ माना गया है यह रेखा जीवन रेखा को काट कर जिस उम्र में निकलती है उस समय ब्यक्ति परसानियों से गुजरता है उस शमय भयंकर दुर घटना हो सकता है शुक्र परवत से निकलने वाली भाग रेखा बालों को दिवाह के बाद भागो दै होता है ऐसा समझना चाहिए प्रेम के छेत्र में बहुत चढ़ा बढ़ा होता है सस्राल से बहुत अधिक धन मिलता है इनके इस्त्री सुन्दर आकर्स तथा तरक भरक में रहने वाली होती है इनका बुढ़ापा कश्ट का होता है बेवाहिक जीवन शुक्में नहीं होता भाग रेखा पर दीप का अचिन होतो पतिनी पती में मत भेद के वजह से एक साथ नहीं रहते है नमबर चार मंगल परवत से निकलने वाली भाग रेखा शुभ मना गया है ऐसे व्रक्ति का भागूद है जुबा वास्था के बार ही होता है सिक्षा के छेत्र में बराबर बाधाय दिखाई देता है उच्च सिक्षा प्राप्त नहीं कर पाते हैं जदी कोई सहाय के रेखा न हो तो अपने ही की हुई गलती के अश्याताप करता है मित्रों का सहयोग नहीं मिलता है उनती के लिए कठोर मेहनत करना परता है भागोद बिलम से होता है ऐसे व्रक्ति पुलिस या मलेटरी में विशेश उनती कर सकता है नमबर पांच यह रेखा जीवन रेखा को काटती हुई सनी परवत पर पहुँचे या पहुँचने का प्रयास करती है यह रेखा मधमा के छोड तक पहुँचने का प्रयास करे तो वह व्यक्ति सफलता नहीं कर पाता है सफलता के लिए बराबर प्रयत्न करता रहेगा परंत उसे जीवन में सफलता नहीं मिलेगा जीवन के मद है काल में विकास करता है ऐसे ब्यक्ति चित्रकार शाहितकार होते हैं ऐसे ब्यक्ति देश भक्त होते हैं तथा विड़ा अवस्था शुखमय होता है राहू छेत्र से निकलने वाले भाग रेखा शभाग शाली माना जाता है इस परकार के व्यक्ति का भाग ओदे 36 वर्ष से 42 वर्ष के बीच आश्यर्जनक रूप से भाग ओदे होता है ऐसे ब्यक्ति जीवन का प्रारंभिक अत्यंत कश्ट दायक होता है परंतु जुबा और विड़ा वस्था अत्यंत सुखद होता है जीवन के उत्तरकाल में धौन मान पद परतिश्था आधी प्राप्त होता है जदी कोई बाधक रेखा न होतो तथा गुरु परवत की ओर एक रेखा निकलता हो मैं संत श्रीकिष्ण भगत परसवनी अपने बानी को यहीं बिराम देता हूँ लाइक करे, सेर करे, सस्क्राइब करे तथा बेल आइकन को जरूर दबावे सेस भाग दो में देखेंगे देखने के लिए आप सभी को शुब कामनाय तथा शाधूबाद जय हिंद, जय भारत, जय बिहार, जय मिथला